दोस्तों देश भर में बढ़ते लॉकडाउन के चलते अलग अलग राजियों में किस तरह से मजदूर भाई फसे हुए हैं आप सभी लोगों ने देखा मजदूरों को ना तो टाइम पर खाना मिल पा रहा था ना वो जरूरत की चीज़े जो उनकी जरूरत थी लेकिन जिस तरह से मजदूरों को घर पहुचाने के लिए उनके मांग हुई उसको सरकार ने एकसब्ट तो जरूर कर लिया मांग तो जरूर लिया लेकिन मजदूरों को उनके घर तक पहुचाने के लिए जो इस्पेशल ट्रेनों का इंतिजाम किया गया उसमें जो किराया वसुला जा रहा है उसका मामला अब तूल पकड़ रहा है और इसी को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में मोधी सरकार की एक बार फिर पूल खुल गई है दरसल आपको बता दू लवडॉन में फसे लोगों को विशेश ट्रेन के जरिये उनके ग्रह राज पहुचाने के लिए किराया वसुलने का मामला इस हपते की शुरवात से ही विवादों में है दरसल केंदर सरकार और भाजपा नेता ये दावा कर रहे हैं कि रेलवे परिवाहन का 85% खर्चा केंदर सरकार उठाती है और 15% खर्च वाहन राज सरकारों को करना होगा हलाकि इस समन्द में अभी तक सरकार की ओर से कोई अधिकारिक आदेश या निर्देश जारी नहीं किया गया है फिर सोशल मीडिया के जरिये ही भाजपा के नेता और परवक्ता इसका परचार कर रहे हैं वहीं दूसरी तरब मजदूरों को इस महमारी के दौर में भी करीब करीब उतना ही रेल किराया देना पढ़ रहा है जितना आम दिनों में देना पढ़ता था और यही मामला अब सुप्रीम कोर्ट पहुचा है और सुप्रीम कोर्ट में ये पूरी तरह से पूल खुल गई है कि कौन सी सरकार राज सरकार या केंदर सरकार कितना किराया मजदूरों का उठा रही है भर रही है आप सभी जानते होंगे कॉंग्रेस पार्टी ने इसी को ले उठाने के लिए त्रेंड के किराय का जितना खर्चा होगा वो कांग्रेस पार्टी उठा latte उठाएंगी और शास्यतराज्यों की सरकारे उठाएंगी उसके बाद बीजेपी ने कंग्रेस के ओपर या आरोप लगा दिया किंग्रेस तो मजदूरों कर रही है आप आप से एक छोटी सी रिक्विस्ट आगर आपको भी लगता है कि अलग अलग राज्यों में फसे हुए मजदूरों को उनके घर तक बिल्कुल फ्री में पहुंचा जाना चाहिए तो आप इस वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए खास बात तो यह है कि बीते मंगलवार को जो मजदूरों के किराये का मामला है वो सुप्रीम कोट में भी उठाया गया जजों ने केंदर के वकीलों से यानि केंदर सरकार के वकीलों से पूछा कि क्या सरकार शिर्मिक ट्रेनों से यात्रा करने वाले मजदूरों को पच्चासी फिस्दी किराया दे रही है केंदर सरकार ने सम्मंद में कोई भी जबाब देने से इंकार कर दिया यह मैंे कह रहा हूं आप स्क्रीël शोर डे हैं अख़वारों में च्छपी हुई ख़बर की बात कर रहा हूं सरकार ने यह भी नहीं बताया कि प्रति टिकेट सबसेड़ी दे रहे हैं लेकिन सुप्रीम कोट में ऐसी कोई बात सामने नहीं है जब मोधी सरकार की तरफ से अपनी परवेल करने वाले वक्किलों से सवाल पूछा गया कि आप बताइए कितनी सबसेड़ी दे रहे हैं तो उन्होंने किसी भी जबाब देने से इंकार कर दिया कोई भी किसी तरह का जबाब नहीं दिया गया है। करके यह मामला सुप्रीम कोट में पहुंचा था अब आप समझ सकते हैं करनी और कथनी में कितना फर्क होता है टीवी चैनल्स में आ करके आप भासर दे जाएं और यह कह दे हमने तो गरीबों के लिए इतना कर दिया उतना कर दिया लेकिन ग्राउंड रियालिटी क्या है आप दे कितना रहे हैं जब सुप्रीम कोट में मामला पहुंचा तो सब पोल खुल के सामने आ गई आपकी इस पर क्या रहा है निच्छे कमेड़ वोस में जरूर बताइए इस वीडियो को लाइक करें शेर करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें